कोई भी खेजड़ी हो, किसी भी किस्म की खेजड़ी हो, और वो ही वो वही खेजड़ी थार शोभा हो सकती है।
कोई भी जी। हाँ ये ये देखें ना आप।
नमस्कार दोस्तों, मैं नागेश कुमार कौशिक, आप जुड़ चुके हैं KDH Rajasthan में मेरे साथ। ये है खेजड़ी का वृक्ष, आप जानते हैं राजस्थान के हर खेत में खेजड़ी का वृक्ष पाया जाता है। ऑर्गेनिक गुणकारी सब्जियों में से एक है सांगरी की सब्जी, जो कि खेजड़ी से प्राप्त होती है। और खेजड़ी में लेकिन नवाचार होना बहुत ज़रूरी है, और उस नवाचार की जानकारी के लिए आज का ये कार्यक्रम बना रहे हैं। खेजड़ी का आप वृक्ष देख सकते हैं, बहुत सारे यहाँ पर लगे हुए हैं। और रामेश्वर जी मेरे साथ में जुड़े हुए हैं, रामेश्वर लाल जी जाट, जो कि खेजड़ी पे नवाचार कर रहे हैं, शोध कर रहे हैं और प्रगतिशील किसान के रूप में आप सम्मानित हो चुके हैं राजस्थान में। बहुत बहुत स्वागत है रामेश्वर लाल जी। और मैं जानना चाहूँगा कि किस तरह से हमारी जो परंपरागत खेजड़ी जो सदियों से हमारे खेतों की शान रही है, आप उसमें क्या नवाचार कर रहे हैं?
देखिए जी, ये ये खेजड़ी करीबन कितना महीना हो गया रे लक्ष्मण? दो महीना पहले मैं इस खेत में आया था।
अच्छा अच्छा।
तो ये ग्राफ्टिंग विधि से जैसे ये कांटे थे, ये कांटे दिख रहे हैं आपको, ये देसी है ना, ये जॉइंट है, इससे आगे कोई कांटा नहीं।
हाँ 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 हाँ
तो ये जो नस्ल है ये हमारे बीकानेर कृषि अनुसंधान ने विकसित की है, इसका नाम रखा है थार शोभा। वैसे तो पेड़ या वनस्पति कोई अपना नाम वैसे नहीं बताती कि मेरा ये नाम है, इंसान रखता है, ठीक है ना।
हाँ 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 बिल्कुल।
तो ये थार शोभा। और ये देखो आप, कोई कांटा नहीं।
अच्छा, इसके में नीचे है जो ये कांटे लगे हुए हैं, ये पहले ये पुरानी वाली खेजड़ी है।
हाँ ये कांटे, हाँ ये पुरानी वाली, ये कट दिख रहा है ना आपको, ये भी देसी निकला है तो इसको हटाना है।
हाँ।
और ये
अच्छा, ये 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 यहाँ से छूटी है तो इसमें कांटे हैं।
हाँ ये जॉइंट है ना, इस इस जॉइंट से आगे आगे आपको कहीं कांटा नहीं दिखेगा।
और ये जो डाली आपने जॉइंट बनाया है, मतलब ये क्राफ्टिंग विधि होगी, क्यों?
ग्राफ्टिंग विधि, इस विधि को मैं आम किसान तक पहुंचाना चाहता हूं और 2025 तक इन सारे आवारा आवारा जो टिब्बे खड़े हैं इन सब पे बाग देखना चाहता हूं।
हाँ।
खेजड़ी और बोरड़ी, जो इसको प्रोसोपिस सिनेरिया कहते हैं बॉटनिक भाषा में, और वो हमारा झाड़ जो है पाला झाड़ हम कहते हैं, जिसको बकरी को चारा बना लेते हैं, बोल्टी, आ, उस पे जो बड़े बेर है वो भी मैं आपको अभी बताऊंगा।
हाँ हाँ। बोल्टी भी बोलते हैं।
तो ये काम मैं करता हूँ आज।
तो इसमें मतलब क्या फ़ायदे क्या क्या हुए इससे?
देखो, एक तो जैसे ये खेजड़ी है, अब हमारे सिंचित एरिया नहीं है और हमारे को हरा चारा चाहिए, ऐसे पकड़ा,
हम्म। बिल्कुल कांटा नहीं है,
बिल्कुल कांटा नहीं है, हरा चारा उतार लिया।
अच्छा।
और आज हम हरा चारा इससे मान लो ये तो छोटा है, दो महीने का है, और जब दो साल का होगा तो कितना लंबा चौड़ा होगा।
हाँ हाँ। बड़ा पेड़ होगा। हम्म।
आज हम अगर 10 किलो चारा उतारते हैं तो 50 दिन बाद इस पर 15 किलो चारा फिर मिलेगा। और जब हाथ से हम चारा उतारेंगे तो हर साल इस पर सांगरी आएगी, और हर साल सांगरी लेनी है और कटाई भी करनी है तो इसका कटाई में डिफरेंस करना होता है। जैसे नवंबर दिसंबर में नहीं काट करे, जैसे खोखे पकते हैं, फल पकते हैं उस टाइम शायद मई जून रो महीनों है, जुलाई, जून जून के महीने में इसकी कटाई करेंगे तो हर साल हमारे को सांगरी मिलेगी। और असिंचित किसानों को जैसे ये चारा ऐसे उतार सकते हैं, ये चारा देखो, ये सूखे चारे के अंदर अब दुधारू पशु को हम सूखा चारा पाँच किलो है, अगर एक किलो चारा ये मिला देंगे तो इसके अंदर आयरन की मात्रा ज़्यादा है, तो पशु हमारा अच्छा उसको पोषण मिलेगा तो अच्छा दूध देगा।
मतलब ये कह सकते हैं बिना कांटों वाली खेजड़ी, बिल्कुल कांटों रहित, एक भी कांटा नहीं है इसमें।
बिल्कुल एक भी। और एक विशेषता ये है कि जैसे बीजू पौधा हम लगाएंगे तो उस पे क्या होगा कि जैसे यानी बारह दस दस बारह साल से फल देगा, और ये पौधा डेढ़ साल का ही फल दे देता है। एक दूसरा इसके अंदर जो फाइबर होता है सांगरी के अंदर एक फ्रांस बोलते हैं हम हमारी भाषा में, आपकी भाषा में फाइबर के दो, तो वो कम होता है और मीठी होती है सांगरी, गुच्छे ज़्यादा लगते हैं और जो मिंजर के फूलों के लुम्बर लगते हैं वो इतने इतने बड़े लगते हैं, आम खेजड़ी के इतना सा लगता है। इसी इसकी ये विशेषता ज़्यादा लगती है, मतलब सांगरी और लंबी लगती है।
तो किस तरह से इसमें क्या कोई सरकार भी इसमें इस कुछ सहायताएं करती है या कुछ उपलब्धता करवाती है, ये पौधे दिए जाते हैं, बीज दिए जाते हैं, क्या है? क्योंकि लोग, मैंने एक कार्यक्रम बनाया था पहले खेजड़ी पे, तो लोग, बहुत सारे लोग ये जानना चाहते हैं कि हम कहाँ से प्राप्त कर सकते हैं इसके बीज या इसके पौधे, इसकी उपलब्धता कहाँ से होगी?
देखो जी, ऐसा है कि बीज से तो अगर हम इसका ही बीज अगर निकालेंगे, उगाएंगे, तो ये आठ साल से पहले फल नहीं देगा। एक दूसरा बीज के कांटा होगा और आठ फुट हाइट लेने के बाद ये अपने आप कांटे रहित होगा। ये तो रही विशेषता।
बीज से।
अब हाँ, बीज से। अब रही पौधा उपलब्ध होने की बात। जैसे गवर्नमेंट क्या करता है कि थोड़ा बहुत पौधा तैयार करते हैं कहीं भी, कहीं कहीं, जैसे जैसलमेर, कोई बाड़मेर, कोई बीकानेर, जोधपुर। तो मैंने एक सिस्टम चलाया कि अपने बीज कोई सा भी हो उसको उगाओ और किसान खुद ये ग्राफ्टिंग विधि जो है नॉर्मली है, कोई ज़्यादा भेद नहीं है, ये विधि में सीखो। किसान खुद अगर विधि नहीं जानेगा तो वो कोई सफल नहीं होगा। जैसे मेरे वर्ग के जानकार को रोज रोज बुलाएगा तो वो पैसे लेगा, तो किसान सफल नहीं होगा। तो मैं ये विधि सिखाता हूँ कि भाई अपने खेत में अपने आप उगती है उनको ग्राफ्ट करो, कोई भी।
अच्छा, मतलब कोई भी खेजड़ी हो, किसी भी किस्म की खेजड़ी हो, और वो ही वो वही खेजड़ी थार शोभा हो सकती है।
जी हाँ, ये ये देखें ना आप, ये जॉइंट देखो, ये जॉइंट बिल्कुल
या कोई एक विशेष खेजड़ी की आवश्यकता है कि कोई भी खेजड़ी किसी भी?
कोई भी, कोई किसी किस्म की हो, उस खेजड़ी पे इसकी ते वो टिश्यू निकाला जाता है, छो, छोटा सा, जैसे यहाँ से निकाला जाता है, वो निकाल करके आप कहीं लगा सकते हो।
बिल्कुल, खेजड़ी पे नवाचार के बारे में क्या कहेंगे सर लक्ष्मण जी?
सर मैं खेजड़ी के बारे में बताना चाहता हूँ राजस्थान का फल या ये खेजड़ी है। खेजड़ी थोड़ी बहुत ही पानी से लग जाती है। तो इसलिए कहता हूँ हमारी जो खेजड़ी है इसमें कांटे और फल नहीं लगते हैं। तो इसलिए ये तो हमारी जो देसी खेजड़ी होती है उन पर ग्राफ्टिंग करके और इनको ये थार शोभा खेजड़ी की ग्राफ्टिंग करके बदल देती है। इससे हमें सांगरी भी और चारा दोनों भी उपलब्ध हो जाता है और किसानों को कम पानी में।
बिल्कुल बिल्कुल, खेजड़ी एक ऐसा वृक्ष है जो शुरुआत में कम पानी में लग जाता है और जब एक बार लग जाता है तो हर साल फिर फल देता रहता है।
हाँ।
बिल्कुल।
और एक वाकया मुझे याद आता है इस खेजड़ी से जुड़ा हुआ कि 1856 में जब राजस्थान में एक भयंकर काल पड़ा था, लोगों के पास खाने के लिए कुछ भी नहीं बचा था, ऐसे वक्त में हमारे किसान साथी और जो ग्रामीण जो लोग हैं जिनके पास खाने के लिए कुछ नहीं बचा, उनके लिए जीवनदानी ये खेजड़ी का वृक्ष था और उन लोगों ने इस खेजड़ी के छाल को खा करके जिंदा रहे थे। और इसमें इतनी विशेषता है कि इसकी हर चीज़ काम की है। इसके पत्ते चारा हैं, इसका फल दुनिया का सबसे महंगी सब्जी वाला ये खेजड़ी का फल है और इसकी हर चीज़ काम की है, इसकी लकड़ी काम की है, हर चीज़ काम की है। इसमें एक नवाचार हमें यहाँ देखने को मिला। हमने रामेश्वर जी से और लक्ष्मण जी से बातचीत की और इन्होंने जैसे बताया कि किसी भी खेजड़ी को तैयार किया जा सकता है उन्नत किस्म की थार शोभा में। हमारे परंपरागत जो बेर का पेड़ है उसमें भी नवाचार यहाँ पर किया जा रहा है। किस तरह से एक उन्नत किस्म के बेर प्राप्त किए जा सकते हैं, रामेश्वर जी से जानकारी लेते हैं।
जी, ये बेरी है, जैसे हमारे भाषा में इसको पाला झाड़ कहते हैं और इसका नाम वैज्ञानिक भाषा में शायद जीजीफस रोटंडीफोलिया के नाम से जाना जाता है। तो इस झाड़ी पे देखिए, एक महीना पहले ये ग्राफ्टिंग किया, बड़े पत्ते हैं देखिए इसके पत्ते,
अच्छा, ये बाकी की है जो पुरानी वाली है,
हाँ ये, ये पत्ता है पुराने वाली का, ये पत्ता इसका है, देखिए कितना अंतर है, है ना। तो ये झाड़ी उगाई थोड़ी इन्होंने, ये अपना आप हमारे दौरों में पैदा होती है। और अगर किसान के अंदर ये इस विधि का अभाव है, किसान ये विधि जान जाए तो बेरों की तो यहाँ नदियाँ चल जाए, इतना बेर हो जाए ये इस जंगल के अंदर।
ये वो थाई बेर बोलते हैं, वही चीज़ है।
थाई, थाई मेरे पास चार तरह की किस्म है। ये थाई नहीं है, गोला प्रजाति है, रेगिस्तानी गोला। थाई जो है वो उसके कांटे नहीं होते झाड़ी के, वो भी मेरे पास है। सेब है, मुंडिया है, चार प्रजाति है मेरे पास। तो हर किसान को मैं वहाँ से काट के देता हूँ घर से सीधा, और विधि बता के छोड़ता हूँ, तो लोग आके अपने आप अपने खेतों में जैसे ये करा है, मैंने नहीं किया, ये इस बच्चे ने किया है।
तो ये इसकी तो पौधे मिलती है वैसे बाज़ार में।
वो पौधे मिलते हैं, बाकी चालीस तो रुपये लगते हैं। और ये पौधा लेके आया, कितना सफल है और कितना असफल है।
उसमें
पौधों से ग्राफ्टिंग में क्या फ़र्क नजर आया?
अंतर ये है कि एक हम जो ये ये हम जो गुठली से तैयार करते हैं उसमें पौधे में और उसमें बहुत फ़र्क है। ये
चार, चार साल से फल देगा वो, और वो ये देगा ढाई महीने बाद फल देगा, यानी ढाई महीने में अभी फूल आ रहे हैं ना, एक महीना पहले ये लड़का बोल रहा है मैंने किए, और अभी आप फूल देख रहे हैं, देख ये फूल है निकल रहे हैं ना, वो चार साल से देगी फल, इतना
हाँ और ये अब एक वर्ष में।
अच्छा, वो वो छोटे छोटे से बड़ी होगी पूरी और ये बड़ी हुई हुई काम आ गई वापस।
फर्क। हाँ, बड़ी हुई हुई है, काम आ गई, इसकी जड़ें पूरी फैली हुई है, इसको सामान मिल रहा है, इसको क्या पानी देना पड़ता है? ये तो फालतू ही खड़ी है, इसको पानी नहीं दिया, बस ग्राफ्टिंग करना है, ये दो मिनट का काम है।
हाँ, अच्छा, जो जो पुरानी वाली जो डाली है उस पर यदि जो डालियाँ निकलती है उसको काटते रहो।
हाँ, एक बार एक साल तक, उसके बाद ज़रूरत नहीं है, ये फूटने ही नहीं देगी, फिर नहीं होगी,
फिर ये, ये ताकि वो पूरा रस ये खींच ले।
खींच ले।
और आप के मैं आपके बारे में जानकारी, नंबर्स वगैरह भी आप मैं डिस्क्रिप्शन में आपके बारे में दूं। आप वैसे प्रॉपर कहाँ से हैं सर?
जी, मेरा गांव हिम्मतासर बीकानेर राजस्थान से हूँ मैं।
अच्छा,
हाँ, हिम्मतासर गांव है मेरा, बीकानेर के पास में।
बिल्कुल। आप, आप वैसे कहीं पे भी अगर कोई व्यक्ति आपको बुलाना चाहे, जुड़ना चाहे?
जाता हूँ मैं, जाता हूँ, चाहे सेमिनार हो, मीटिंग हो, चाहे एक किसान भी मेरे को अगर कोई कहता है कि मैं सीखना चाहता हूँ और मैं आ नहीं पा रहा तो मैं जाता हूँ उनके पास।
बिल्कुल, बिल्कुल। ये देखिए कितनी अच्छी बात है, किस तरह से एक जागृति फैलाने की कोशिश आपके द्वारा की जा रही है और आप घूम घूम कर पूरे राजस्थान में खेजड़ी की उन्नत किस्म की जागृति पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं। आप भी जुड़ सकते हैं। मेरे डिस्क्रिप्शन में, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पूरी जानकारी, इनके नंबर वगैरह दिए जाएंगे, आप भी जान सकते हैं, सीख सकते हैं किस तरह से एक उन्नत किस्म की खेजड़ी लगाई जा सकती है। और इसी तरह के कार्यक्रमों के लिए हमसे जुड़े रहिए। मैं नागेश कुमार कौशिक अपने कैमरामैन सहयोगी अनिल प्रजापति के साथ आप सभी का धन्यवाद।